हेलो गाइस, आज हम प्रेफिक्स और सफिक्स स्टार्ट कर रहे हैं। ये बच्चों को बहुत डिफ़िकल्ट लगते हैं, लेकिन आज जिस तरीके से मैं आपको करवाऊंगी ये बहुत ज़्यादा इजी हैं और आपको बहुत अच्छे से समझ में आएंगे। प्रेफिक्स मतलब होता है जो वर्ड स्टार्टिंग में यूज़ किया जाता है, जो बिगिनिंग में यूज़ हो, आ, और इसे हम प्रेफिक्स को हम बोलते हैं उपसर्ग, ठीक है। जैसे ऐसे सफिक्स है, जैसे सफिक्स को हम बोलते हैं प्रत्यय, जो एंड में यूज़ किए जाते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं एग्जाम्पल गिवन है बुक में कि हैप्पी दिया हुआ है, तो उपसर्ग में आगे लगेगा तो क्या हो जाएगा, अनहैप्पी, ठीक है। जैसे अभी दिया हुआ है इन्होंने टेक, तो हम उसको उपसर्ग मतलब उपसर्ग यूज़ करेंगे, प्रीफिक्स यूज़ करेंगे तो हो जाएगा मिस्टेक। मिस हमने आगे यूज़ कर दिया, मिस्टेक। यहाँ पे गिवन था टेक, ठीक है, हमने उपसर्ग लगाया, मिस उपसर्ग लगाया तो ये हो गया मिस्टेक। ऐसे ही हैप्पी गिवन था, फिर हमने लिखा अनहैप्पी, अन लगाया तो बन गया अनहैप्पी। ऐसे ही सफिक्स में यूज़ किया जाता है, जैसे कि इन्होंने दिया हुआ है किंग, तो हमने प्रत्यय यूज़ किया डम, तो ये बन गया किंगडम, समझे। ग्लैंड यूज़ किया सम, तो बन गया ग्लैंड सम। गाइज यहाँ पे इन्होंने फर्स्ट एक्सरसाइज हमें दी गई है, इन्होंने कुछ वर्ड्स दिए गए हैं, एंटी, डिस, अन, री, प्री। और गाइज मैं आपको एक चीज़ बता दूं, जो आपकी बुक में है उसके बाहर से कुछ भी नहीं आएगा। जो वर्ड्स आपको दिए गए हैं सिर्फ वही आएंगे और कुछ भी नहीं आएगा। जैसे अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पांच वर्ड दिए गए हैं, तो इनके सिवा कोई सिक्स वर्ड बाहर से वो नहीं देंगे आपको, ठीक है। एंटी से हम बनाते हैं anti social, antiseptic, anti hero. Dis से बना सकते हैं disbelieve, disorder, disagree, dismiss, discourage, ठीक है। अन से बना सकते हैं अनहैप्पी, अनरियल, अनेबल, जैसे अनवांटेड, अनडू, ठीक है। फिर आ गया री से क्या बना सकते हैं, readdress, redo, recast, reduce, reuse, कुछ भी लिख सकते हैं हम, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं कुछ भी, मतलब जो आप वर्ड देख रहे हैं इन वर्ड्स को यूज़ करके, ठीक है। फिर आ गया pre, preface, premature, pre wedding, pre recorded, got it. जो ये सेकंड एक्सरसाइज गिवन है, इसमें जैसे कि इन्होंने दे रखी है सफिक्स जो पीछे यूज़ करना है, जैसे E D, L Y, less, I N G, E R, जैसे प्लेड, वर्क, मिस्ड, गोल्ड, ठीक है। ली में आ जाएगा फुल्ली, एक्चुअली, फाइनली। आप और भी वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं, क्लियरली, ब्यूटीफुली। और फिर लेस में आ जाएगा restless, pointless, tasteless, sweetless, careless. I N G में हम लिख सकते हैं केयरिंग, लविंग, राइटिंग, फ्लाइंग।
ई आर में लिख सकते हैं वर्कर, लवर, क्रिएटर। जो हमारी थर्ड एक्सरसाइज है इसमें मतलब कि इन्होंने मिक्स दे रखी है, list of prefix and suffix occur in the chapter, जो चैप्टर में यूज़ हुए हैं। जो ये फोर्थ एक्सरसाइज है इसमें हमें मतलब कुछ एग्जांपल्स दिए गए हैं जहाँ पे प्रीफिक्स और सफिक्स यूज़ करना है। Prefix change the meaning of the root word, मतलब जो प्रीफिक्स होता है वो मतलब पूरा मीनिंग चेंज करता है। इस, इस बात का आपको पता लग गया होगा, ठीक है। जैसे कि हम यूज़ करें किसी चीज़ को, अगर हम लिख देते हैं अनयूज़, तो आगे से मतलब कि जिस चीज़ यूज़ का मतलब होता है जिस चीज़ को हम यूज़ कर सकते हैं, अनयूज़ मतलब जिस चीज़ को यूज़ ना कर सकें, मतलब इनका अपोजिट हो गया ना मीनिंग एकदम। जैसे कि अभी इन्होंने दे रखा है हैप्पी का हो जाएगा unhappy, pleasure displeasure, correct incorrect, possible impossible, calculate miscalculate, install uninstall, harmony disharmony, active inactive, modest immodest, perfect imperfect. I hope कि आपको समझ में आएंगे। और ये वर्ड्स मेरे अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा ईजी हैं। हैप्पी मतलब खुश, प्लेजर मतलब कि जैसे आपका प्लेजर मतलब आनंद, करेक्ट मतलब सही, पॉसिबल मतलब संभव, कैलकुलेट मतलब जैसे हम काउंट कर सकते हैं, इंस्टॉल मतलब कि किसी चीज़ को भी इंस्टॉल करना, हारमोनी मतलब होता है, हारमोनी मतलब होता है सदाव, एक्टिव मतलब होता है सक्रिय, मॉडेस्ट मतलब होता है विनम्र, और परफेक्ट मतलब होता है उत्तम। I hope guys कि आपको समझ में आया होगा। ये हमारे प्रेफिक्स और सफिक्स यहाँ पर कंप्लीट हो चुके हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट कर देना, और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलना, क्योंकि जो नोटिफिकेशन आएंगी वो आप तक नहीं पहुंचेंगी अगर आप बेल आइकन प्रेस नहीं करोगे तो।